हिमाचुन प्रोदेश के जिलाउना के लमलेहडी में चात्रों से भरी एक स्कूल बस पलट गई हादसे में कुछ चात्रों को चोटे आई हैं बताया जा रहा कि हादसे के समय बस में करीब 15 चात्र सवार थे जिनें हलकी चोटे आई हैं इन में से तीन छात्रों की हालत ज्यादा गंभीर बताई जा रही है ये सभी छात्र SS, VRM, Senior Secondary School के छात्र हैं स्कूल में छुटी होने के बाद बस छात्रों को घर छोड़ने जा रही थी कि रास्ते में हाथसे की शिकार हो गई बस पलटने का कारण ब्रेक फिल होना बताया जा रहा है हाथसे की सूचना मिलते ही पुलिस और प्रशासन की टीम मौके के लिए रवाना हो गई बच्चों के अभिभावक भी रोते भी लगते घटना स्थल की और भागे भायलों को ख्षेतरी अस्पताल उना में इलाज के लिए भरती करवाया गया है हाथसे की सूचना मिलने के बाद स्कूल प्रबंधन के पदाधिकारी भी अस्पताल पहुँचे ASP प्रवीन कुमार धिमान ने बताया कि पुलिस मामले की जांच कर रही है हिमाचल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रही है EWN24 News के साथ